लो एब्रीबन काईस सो हमारे सामने एक बीश्ट जो की है बीम टबलू की तरफ से आने वाली जी 310 आरार कुछ ग्राफिक सिस्ट में कराए हुए हैं यह आप सामने से बार देखो एक बार पहले देख करके बतातो बाई कैसी लग रही है तन में आ चुका है आये बाई कैसे ह क्या है अब कुछ चीज गाडी के बारे में बहुत खास जानने हां बहुत सारे लोग सुस्ते हैं यह बड़ी लें यह उसके साथ में डिया और यह देखो और यह आपकि तूरिंग के capability के साबसे ज्यादा अच्छ होते हैं जो और आपकी रेसिंग के सबसे बढ़िया हैं बाकी गाड़ी दौनों ही बढ़िया है अगर हम इसको आउन करते हैं इसकी की को यहां लिखा आता है बीम डबलू मोटरार्ड और यह इसके अंदर में कुछ मोड से पहले मैं आपको मोड समझा देता हूं यहां पर आकर के यह देखिए इसके अंदर में राइडिंग मोट से राइडिंग मोट में हम लुक जाते हैं तो अर्बान है रेन है तो यह तो बेसिक सी बाते हो गया आप गूगल में कहीं से भी सर्च कर लोगे पता लग जाएगी यह इसका है तो अभी म कितनी इसका सर्विस कोश्ट है उसके बारे में करेंगे बाते हैं तो अब मैं तनमे से जाना जाओंगा कितना समय हो गया इस बाइक को इस बाइक को हो चुके है च्छे मही ने टोटल और साथ में एक एक्सिडेंट भी हुआ था जो के आगाज भी आप लोगों को अभी बत प्राइस कितना है इस लोगों का इस लोगों का सिफ लोगों का सिफ लोगों प्राइस मैंने सुना है ऐसा दस रार रुप है किसी को वैसे मत बता दे ना कितनी चल गई अपनी अभी चल चुकिए आपकी 7426 किलो मेटर चल चुकी है और इसमें रिंज बगे रहा सब बताइता रवी फीचर्स तो मैं आपको बताऊंगा बताऊंगा इसमें जब आप सर्भी कराने या तो क्या सर्विस पॉस्टा है थी रुपीज है और बहुत ज्यादा इसकी बारह अजार रुपए है जो कि आपका इंजन और खाली इसका लेवर कोस्ट अगर बात करें कुछ भी काम नहीं करने का इंजन और निकालना डालने का चार अजार कुछ रुपए का है यह एक मैं इसमें कौन करता हूं जब की जगा बीम डबलू की जगा अर्पाची आ रहा है थी टेन की आपार्ट शेरिंग करो अल्मॉस्स सेम है सबको से मैं इसकी जो ट्यूनिंग है और जो उसका पंचे वो थोड़ा से डाउन है बाकि सारा में साथ 8000 रुपे की ब्रेक पेट का सेट है बाकि इंजन ओई बगिरा और मिला करके और उनका कुछ डाइग्नोसिस बगिरा करते हैं तो उसका भी 1200 रुपे लगा लो चैन क्लीन लुप का वो साथ 800 रुपे लेते हैं आगरा में कुछ मेरे अपाचे आर थी टेन वाले दो बार में एक बाइक को ना अच्छे से तसली से वह पूरी चेक करते हैं मालब हर एक एक चीज चेक करते हैं उसकी हर एक फंक्शन चेक करते हैं ताकि आपको कभी कोई दिक्कत ना है और एक प्लस पॉइंट मेरे को आरे से भी लगा रोड साइड असिस्टेंस जो के BMW की कॉल कर रहा हूं विकाज अभी महरे पास कोई सेकंड पर्शन नहीं है वरना हम दोनों फ्रेम में आपको दिखते बड़ अभी मैं अपने आज से सूट कर रहा हूं कुछ लुकेशन ऐसी है आशा गाडी के बारे में आपको मैं कुछ चीज है बता देना चाहता हूं इसके अंद अगर आप मोटी बैसे तो मैं रिक्मेंट नहीं करूंगा जो गलती बहुत सारे अपाचे और बीमडबलू के राइडर्स करते हैं मैं बता दू सबको अता देता हूं एक फ्रेम स्लाइटर आता है डंडी वाला वो कभी मत लगवाना उससे चैसे अगर आपका गिर्टी की चैसिस चला जाएगा कोई नहीं यह मेरे ख्याल से मैंने जितना सर्च किया किसी यूट्यूवर ने इसका जिकर नहीं इसमें पत्ति लगती है न करोल बात कर ला है पत्ति की वो लोग अक्सर करते कि आए इसके साइड से निकाल करके इसके उपर कर देते हैं ऐसा कि यहां यह इसकरेश है देखो तो हमारी गारिम कोछी चाहसरी करें तो हमारा उपना आप लोगों को सारी चीज बताना के साथ भी दिक्कत हुई दी चकर का पती लगाते है न आपकी चैसी इसके अंदर नहीं लगाते है और फिर वह जो बोल्ट टूटा या क्रेश गार टूटता है न तो बोल्ट आपके इंजन में रह जाता है और BMW ने कुछ मेरे से 7000 चार्ज किया है इस चीज निकलवाने का ज लगाले अब तूरिंग करते तो यहां से आप मत लगाना बना यह मट में हिट करने लगेंगी इसके लिए आप के लिए यहां पर एक्सेंडर आता है इन दो बोल्त आप लगा सकते हूं कि बहुत से लोग इसने और Dominar में same लगता है मैं आपको बता दू, same part number है बस इसके उपर golden color है उसके black है, break pad same लगते हैं, बट break pad इसमें synthrit आते हैं, अगर आप stock Dominar लेते हो तो उसमें आपकी अंदर में normal stock break pad आते हैं, उसके break pad की कौर 400 रुपे होती है, इसकी कुछ 4,000 रुपे होती है, साधे 3 heaat 4000 उपे something शंवतिंग टीफ्रेंस जो होता है डिकिंग डिस्टेंस को कम करने में होता है यह बेक होते हैं फुली सिंटियद यानि काफी यूनिक है और इस लाइट का तो क्या ही कहना है जब पीछे से दिखती है ऐसा लगता है को डुकाटी पानी गाली बीफोर बगिरा चुल रही हो और आप मैंसे अभी बहुत लोगों को एक चीज़ नहीं पता होगी यह प्लास्टिक का पार्ट दिख रहा है यह ऐसे ही लगा हुआ है इसको बोलते है रे मेर इंटेक अच्छा इससे क्या होता है जो आगे से एर आती है उसको कंप्रेस करके इंजन की तरफ बेशता है और इससे गाड़ी की पावर भी बढ़े आती है ऐसा मैंने सुना है बागी का कितना प्रेक्टिकल है इस चीच के बारे में को अभी पता देंगे तो अच्छा पीचर से गाड़ी अच्छी है अच्छा ऑन रोड इसका अगर आज की प्राइज देखें नमंबर के महीने में 2030 मेरत क्या प्राइज आ रहा है अगरा मैं मैं देखूं व्यम्टप्ली को सब्सक्राइज का इसका ओन रोड पढ़ रहा थ चाइड कर सकता हूं क्योंकि इंजन ओई भी उतना ही प्राइस का जितना आरा थी टैन में ठीक है और फिस सर्विस पोस्त है वह तोड़ा सा यार मतलब 4,400 रुपे जो खाली इंजन और रिप्लेस करने की है तो वाला कि आप इसमें ट्रोटल बॉडी कराते हो तो उसका चा कर भी सेम दे रखा है सब को सेम दे रखा है अल्मोस्त बता दी अगर आम इसके डाउन पेमेंट की बात करें गाड़ी लेने जाते तो कुछ आपको यह लगा लो 70-80% तक BMW खुद का भी फाइनेंस करती है अगर आपको सिविल रिकॉर्ट अच्छा है अगर आप जॉब बा आपको फीचर जद अमल जाते है मेरी पसंद आलग है आपकी हो सकता अगरो जैसे फीचर जद पसंद आपकी आरे अपकी बात आती है आपकी City जादतर लोग City में चलाते जाद अच्छा तो मेरे खाल से आपको सिटी में मैं मेरे को मैलेस देरी 24 यह बहुत है बहुत है साल में एक बार ही सर्विस होती है दस हार किलो मीटर पर अभी टोटल साथ हजार चलिए और मेरी एक ट्रिप करके आए हूं आप लोग को तो पता ही है तो मेरी यह समझ में नहीं अगर दस हजार बोल लगा है सर्विस का तो दस हजार से पहले कुलेंट खतम हो गया बताओ इस में सर्विस मतलब अन्लेम्टेट नहीं होती है बीमड़ू के अंदर में वारेंटी होती है वो भी लिमिटेड ही होती है तो मेक शूर के यार गाड़ी आप सिंगल हैंडी रखना गाड़ी बहुत बढ़िया है लोक्स बहुत बढ़िया है भागती बहुत अच्छी है खात किसी नहीं दिया है हम दोगों ने डॉमिनार से क्रूथ वाला निकाला था वही इस से निकाल के देंगे मुझे एक साल यह जो भी पहले आजाए आप करा सकते हो तीन लाग पिचेतर जार कुछ रुपे इसका ओन रोड प्राइज आता है तो वह कोई टेंशन वाली बात लि यही पूरी फेरिंग अगर आप लेने जाते हो कुछ आपकी आती है तीन अजार साफसो कुछ रुपे की इतना पार्ट और बीमड़ू का कुछ आता है चौबिस पचीस रुपे का तो यह डिप्रेंस है प्लास्टिक क्वालिटी में भी और इसके साथ जो मेटरी ली सेंसर होता है उसके थ्रू चलती है तो इसका जो सेंसर है वह आपको 40 डिग्री होता है एक प्लस पॉइंट आपको और बता दूं यह कंपनी ने यहां पर पॉइंट दिये हुए हैं यहां पर आप आप्टर मार्केट मिरर भी लगा सकते हो अगर आप चाहों तो इन पॉइ यह चीज अभी तक किसी ने ब्लॉग में नहीं कवर करी है जो कि छोटी-छोटी हमने कवर करी सौकर इसके साथ में 41 mm के आती है जो रेडिटर इसका जड़ा दिखा हो तन में सामने से कितना बड़ा दिखता है तो गाइस यह कोछ इसका रेडिटर सिस्टम है जो की अगर अच्छा लगा अच्छा लगा लाइक कमें चैनल को सब्सक्राइब अगर इस ब्लॉग के तुरू आए हो वीडियो के साथ माइलेज टेस्ट अगर आपको इसका देखना है तो भो भी आपको बनाके देंगे बस इसके लिए कमेंट करने पड़ेंगे आपको अच्छे बढ़िया बढ़िया कमेंट करने में कंजूसी मत करो कमेंट भरपूर करो बाइक चलाते तो यारे ट्लिस यार 20% अपना इन्व फ्री जरूरी जैसे बार अच्छी से चलनते तर्फ बैसे शेब से